क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। बहुत लोगों के मुंह से सुन लिया, बहुत लोगों का देख लिया और ख़ुद से भी बातें कर लिया pi network के प्राइस को लेकर के। लेकिन आज के वीडियो को आपने पूरा कंप्लीट देख लिया तो आपको रियलिटी पता चलेगा कि आखिर में pi network का प्राइस लॉन्च होने के बाद कितना होने वाला है और आने वाले 2025 तक एक पाई की वैल्यू कितना हो सकती है। आइए जानते हैं दोस्तों। दोस्तों जैसे हमारे बनारस का नाम बुजुर्ग से लेके बच्चों बच्चों के जुबान पर है, उसी तरीके से एक pi network क्रिप्टो करेंसी है जो दुनिया के 80% लोगों के जुबान पर है। और मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी की भी वीडियो को देखने मत जाना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपका सारा डाउट क्लियर करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि हम सबको पता है कि बिटकॉइन एक ऐसा क्रिप्टो करेंसी है जो हमारे दुनिया का फर्स्ट क्रिप्टो करेंसी है। पता होगा 2008 में इसका जन्म हुआ था। दोस्तों जब बिटकॉइन का जन्म हुआ था तो इसकी कोई भी कीमत, कोई भी वैल्यू नहीं थी, जबकि Pi network एक अच्छे प्राइस के साथ लॉन्च होगा। दोस्तों ये दोनों क्रिप्टो करेंसी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे काम करने वाले प्रोजेक्ट हैं जो कि दोनों डिसेंट्रलाइज हैं। आज बिटकॉइन इतना फेमस क्यों है, इसके पीछे मैं आपको बताता हूँ क्या राज है। तो बिटकॉइन जब लॉन्च हुआ था तो उस टाइम लोगों को ऑनलाइन के ऊपर भरोसा बिल्कुल भी नहीं होता था, और दूसरी बात, जिनको ऑनलाइन पे भरोसा था भी उनके पास सिस्टम नहीं था कि वो बिटकॉइन की माइनिंग कर सकें और बिटकॉइन को खरीदने का कोई उनके पास साधन नहीं था। लेकिन जिन लोगों ने बिटकॉइन को एक वॉलेट में स्टोर करके रखा था, आज वो अरबपति करोड़पति नहीं बल्कि खरबपति बन चुके हैं। हम लोग के बीच एक Pi network क्रिप्टो करेंसी आ चुका है जो कि हम अपने फ़ोन से ही माइनिंग कर पा रहे हैं मात्र एक बटन क्लिक करके। इसीलिए आज के डेट में Pi network माइनिंग करने वाले ऐसे भी पीपुल लोग हैं जिन लोगों को Pi network के ऊपर थोड़ा भी ट्रस्ट नहीं है, वो बस दूसरे के कहने पे माइनिंग कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि चलो कुछ पैसे मिल जाएंगे। उनको Pi network का कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, कोई भी जानकारी नहीं है। बिटकॉइन का प्राइस आज इतना हाई का जो कम्युनिटी है वो काफ़ी बड़ा था, लेकिन मार्केट कैप बहुत छोटा था। आज के डेट में कोई भी क्रिप्टो करेंसी यहाँ पे कम्युनिटी मांगती है, ना कि मार्केट कैप। मार्केट कैप का मतलब ये होता है कि किसी भी क्रिप्टो करेंसी का अनगिनत कॉइन हो। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग के बीच में Pi network अनगिनत के रूप में आया हुआ है। हम अभी भी माइनिंग कर रहे हैं और मिलियन में लोग यहाँ पे माइनिंग कर रहे हैं और मिलियन में यहाँ पे कॉइन इकट्ठा हो चुका है, कहें तो बिलियन में हो चुका है। सो दोस्तों आप बताते हैं आपको कि pi network का क्या रीज़न है कि बिटकॉइन को भी ये पीछे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, आइए दोस्तों जानते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला रीज़न यह है कि जो चीज़ pi network कर रहा है वो बिटकॉइन बिल्कुल भी नहीं कर रहा है। दोस्तों, क्या आपने कभी भी बिटकॉइन से शॉपिंग किया है? ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे जाके कभी बिटकॉइन से कोई सामान परचेज किया है? नहीं ना। आपको pi network में वो चीज़ मिलेगा। दोस्तों, आज जो एक बिटकॉइन की वैल्यू चल रही है उस वैल्यू को खरीदने के लिए हर किसी की औकात से बाहर है। और दूसरी बात pi network पे लागू होता है, लेकिन वहीं पे pi network कॉइन को हर एक गरीब, हर एक बंदा कुछ कॉइन जरूर खरीद पाएगा। दोस्तों, बिटकॉइन में ऐसा कोई स्टेकिंग का ऑप्शन नहीं है कि आप बिटकॉइन को स्टेक करके आप कुछ प्रॉफिट ले सको, लेकिन वहीं पे pi network क्रिप्टो करेंसी को आप स्टेकिंग करके कुछ इंसेंटिव ले सकते हो मंथली, सालाना। उसमें आपको ऑप्शन दिया गया है pi network क्रिप्टो करेंसी का एप्लीकेशन में जाके आप स्टेकिंग कर सकते हो। दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी बिटकॉइन से कोई गाड़ी खरीदी है, कोई कार खरीदी है, यानी कुछ भी एनीथिंग आपने कोई सामान खरीदा है? नहीं ना। दोस्तों, pi network कॉइन से आप कार, गाड़ी, बंगला, सारी चीज़ें आप खरीद पाओगे। ये सारी चीज़ों पे काम चल रहा है।
दोनों के ही प्रोजेक्ट सेम है, लेकिन दोनों के सर्विसेज अलग अलग हैं।
दोस्तों, जाहिर सी बात है कि जो काम हम pi network क्रिप्टो करेंसी से कर पाएंगे वो काम हम बिटकॉइन से बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे। बिटकॉइन से हम सिर्फ पैसे कमा सकते हैं, प्रॉफिट कर सकते हैं बिटकॉइन को होल्ड करके, लेकिन pi network से हम हर फील्ड में ट्रांजैक्शन कर सकते हैं इसका इस्तेमाल करके। आइए दोस्तों एग्जैक्ट जानते हैं कि एक pi network की वैल्यू कितनी हो सकती है लॉन्च होने के बाद और 2025 तक इसकी क्या वैल्यू हो सकती है। सो देखिए दोस्तों, हम सबको जैसा कि पता है कि पाई कॉइन लॉन्च होने के बाद रुपए में होने वाला है, लेकिन pi network का मार्केट कैप काफ़ी बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि बिटकॉइन के मुकाबले इसको बहुत ही टाइम लगेगा बिटकॉइन को पीछे करने में, क्योंकि ये बिटकॉइन के मुकाबले लाखों गुना इसका मार्केट कैप बड़ा है। सो इसलिए इसको मार्केट में पूरा पैर फैलाना होगा, तो पैर फैलाने में इसको काफ़ी हद तक ज़्यादा समय लग सकता है। अगर समय ज़्यादा की बात करें तो कितना समय लग सकता है, अप्रोक्सीमेटली मैं आपसे कह सकता हूं कि यहाँ पे आपको कम से कम 25 से 30 साल तक देना पड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, बिटकॉइन एक छोटा मोटा क्रिप्टो करेंसी नहीं है, हम सबको पता है कि वह सबका बाप है। इसलिए जबकि pi network क्रिप्टो करेंसी जितने भी प्रोजेक्ट में ये काम करने वाला है, इन सारे प्रोजेक्ट में जब तक पूरा अच्छे से अपना पैर नहीं फैला लेता है, जब तक इन सब में इन्वॉल्व नहीं हो जाता है, तब तक ये पीछे नहीं करेगा। और दूसरी बात ये कि यहाँ पे 2025 तक इसकी कितनी प्राइस हो सकती है, तो मैं आपसे एग्जैक्ट कह सकता हूँ वन थाउजेंड डॉलर से भी अधिक जा सकता है।
तो नाइट में 12 बजे मैंने अपना स्क्रीनशॉट लिया था माई टोकन का। देख सकते हो दस हज़ार से भी ज़्यादा मेरा इनकम बन चुका है एक दिन का, पूरा 24 घंटे का।
सो दोस्तों अभी आज बनेगा जो कि बारह हज़ार रुपये। यहाँ पे डेली मेरा पैसा इंक्रीज होता है हज़ार पंद्रह सौ। सो दोस्तों यहाँ पे आप ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो। यहाँ मेरा रियल अकाउंट है, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ मेरा रियल अकाउंट है। मैं रिफ्रेश करता हूँ, देख सकते हो छः हज़ार पाँच सौ छियानवे है और छः हज़ार सात सौ बावन हो गया। हर मिनट पैसा बढ़ता है। सो दोस्तों इसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, जाके वीडियो देखिए, कंप्लीटली जानकारी लीजिए और यहाँ से पैसे अच्छे खासे कमा सकते हैं। तो जाइए फटाफट देखिए।